जय श्री महाकाल मेरे प्रिय साधक और मित्रों, आज मैं आप सभी को एक ऐसा स्वयं सिद्ध बंगाली मंत्र बताने आया हूँ जो हमारा परीक्षित मंत्र है और कई दफ़ा ये बोल सकते हो पाँच सात सौ बार हमने इसका प्रयोग किया होगा लोगों के इलाज के लिए। आप भी इसका प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि आज अभी जो चल रहा है, ये बारिश के जो दिन चल रहे हैं, इस समय सबसे ज़्यादा फैलने वाली बीमारी है डायरिया, यानी लूज मोशन, दस्त और उल्टियाँ होना, ये आम बात है। तो मैंने सोचा आप सभी को ये जो दस्त और उल्टी बंद करने का मंत्र देना चाहिए क्योंकि इसकी आवश्यकता किसी को भी पड़ सकती है। कल एक हमारा साधक है, उसको भी लूज मोशन हो रही थी, उसने आज मुझे व्हाट्सअप भी किया था, तो उसको अकेले को देने से बेहतर मैंने ये समझा कि आप सबको भी ये मंत्र दे दिया जाए। तो इस मंत्र का आप लोग प्रयोग करें और सभी लोगों को आप ठीक कर सकते हैं। यह बड़ा प्रचलित एक बंगाली मंत्र है। इसका प्रयोग जब कभी अगर मुझे भी कोई समस्या हो जाती है इस तरह की तो मैं खुद प्रयोग करता हूँ। आज तक मैंने कभी दस्त या उल्टी के लिए दवाई का प्रयोग कभी नहीं किया, चाहे खुद के लिए हो या दूसरों के लिए हो। तो यह मंत्र हर घर घर तक जाना चाहिए क्योंकि यह जो मंत्र है अमृत के समान है और स्वयं सिद्ध मंत्र है। केवल आपको ग्यारह बार पानी में अभिमंत्रित करने से ही यह मंत्र काम करता है। अब इसका प्रयोग कैसे करना है मैं आपको बता दूं। आपको जो रोगी है उसके लिए आपको जो पहले पानी गर्म करके ठंडा कर ले और उस पानी में इस मंत्र को आपको ग्यारह बार अभिमंत्रित करना है। कितने बार? ग्यारह बार। और ग्यारह बार कैसे? सुबह, दोपहर, शाम, एक ही पानी में ग्यारह ग्यारह बार पानी पढ़ते रहना है आपको, ठीक है। सुबह एक बार पढ़ के फूक मार लोगे, शाम दोपहर को और एक बार शाम को, इस तरह। और वो जो पानी है वो आप रोगी को पिलाते रहे। रोगी दूसरा पानी नहीं पिएगा, वही पानी पिएगा। उसको एक ही एक ही दिन में आराम हो जाएगा, एक ही दिन में उसका लूज मोशन बंद हो जाएगा। जो लूज मोशन या जो वोमिटिंग दवाई से भी बंद नहीं हो रही हो, आठ आठ दस दस दिन से जो लोग परेशान हो, उसे ये पानी पिला देने से वह रोगी ठीक हो जाता है।
अगर रोगी दूर हो तो आप एक साथ इस मंत्र को तैतीस बार अभिमंत्रित करके भी दे सकते हो। कितने बार? तैतीस बार एक साथ अभिमंत्रित कर ले और दे दे। तो अभिमंत्रित कैसे करना है? एक बार आपने मंत्र पढ़ा, एक बार आप फूक मारोगे, फिर मंत्र पढ़ोगे, मंत्र पूरा होगा, फिर फूक मारोगे। ऐसा हर मंत्र के पूरा होने के बाद आपको एक फूक मारना है। ऐसा तैतीस बार फूक मार के भी आप एक साथ भी पानी अभिमंत्रित करके दे सकते हो। तो ये बड़ा स्वयं सिद्ध मंत्र है और मुझे लगा कि आप लोगों को देना चाहिए, क्योंकि बारिश के दिन चल रहे हैं और पता नहीं ये परेशानी किस किस के घर में होगी। तो आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अब कुछ बातें मैं थोड़ा सा हमारा एक दूसरा चैनल है उसके बारे में आपको बता दूँ। हमने एक दूसरा चैनल चालू किया है, अघोर मार्ग साधना। हमारे चैनल का नाम है अघोर मार्ग साधना, जो हमारा दूसरा चैनल है। उसमें हम साधना संबंधी सारी जानकारी आप लोगों को दिया करेंगे। उसमें सभी साधना संबंधी वीडियो अपलोड होंगे और साधना संबंधी सारी जानकारी उसमें आपको सिखाई जाएंगी, जैसे मालाओं को कैसे सिद्ध करना चाहिए, आसन कैसा बनाना चाहिए, क्योंकि आसन का जो है बड़ा महत्व है साधना में। और साधक को खुद का आसन खुद तैयार करना होता है। जो आसन है वो हैंडमेड होना चाहिए, या तो वो खुद तैयार कर सकते हैं या उनका गुरु उसको तैयार करके दे सकता है अपने शिष्य को। तो वो भी हम सारी चीज़ें उसमें आपको सिखाएंगे। तो आप सब लोग उस चैनल को जाके ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको चैनल सर्च में नहीं मिल रहा है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे उस दूसरे चैनल का लिंक दे दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट आप हमारे उस चैनल पे जा सकते हो। और वहाँ पे मैंने एक घर का बंदिश करने का मंत्र भी अपलोड किया है, बड़ा पावरफुल बंगाली मंत्र है, स्वयं सिद्ध मंत्र है, तो वो मंत्र भी आप वहाँ से जाकर ले सकते हैं। और दूसरी एक बात बता दूँ, हम हमारा एक नया वेबसाइट लॉन्च कर रहे हैं जिसका नाम है अब अघोर मार्ग डॉट कॉम। आपको इंग्लिश में टाइप करना होगा अघोर मार्ग डॉट कॉम, तो आप हमारे वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। वह वेबसाइट हम बस आज कल में जो भी शुभ मुहूर्त होगा उस शुभ मुहूर्त में हम उसे लॉन्च कर देंगे। आप वहाँ से साधना संबंधी सारे प्रोडक्ट आप वहाँ से ख़रीद सकते हो और सारे जो प्रोडक्ट है वो हम खुद सिद्ध करते हैं, शुद्ध भी करते हैं और सिद्ध भी करते हैं, जिससे कि साधक को सिद्ध नहीं करना पड़ेगा, ना ही कोई उसे कोई सामग्री सिद्ध करनी पड़ेगी, ना शुद्ध करनी पड़ेगी। वो सीधा सामग्री हमारे वेबसाइट से बुला के अपनी साधनाएं पूरी कर सकता है। कौन सी सामग्री किस किस काम आती है सारी जानकारी वहाँ पर आपको मिलेंगी।
जो लोग तंत्र काट करवा रहे हैं वो लोग हमारे वेबसाइट से सुरक्षा ताबीज बुला सकते हैं। घर की सुरक्षा के जो आ, पानी है वो सारी चीज़ें आप वहाँ से बुला सकते हो और अपने घर की सुरक्षा कर सकते हो। क्योंकि देखिए, मैं तंत्र काट कर देता हूँ आप लोगों का और बाद में फिर से आपके ऊपर तंत्र हो जाता है, तो उसके लिए मैं तो जिम्मेदार नहीं, वो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि तंत्र काट होने के बाद अपनी सुरक्षा ताबीज, सुरक्षा गंडा या घर की जो सुरक्षा का पानी है, जो सुरक्षा मिट्टी है, वो सारी चीज़ें आप हमारे वेबसाइट से बुला सकते हो। और बहुत कुछ है, जैसे जो लोग व्यापार करते हैं, व्यवसाय करते हैं, उनके लिए हमारा एक अगरबत्ती होता है जो कि आपके व्यापार में वृद्धि लाता है। घर में अगर आप जलाते हो तो घर में सुख शांति लाता है, क्योंकि वो जो अगरबत्ती बनती है उसका जो मटेरियल होता है, जो सुगंधित पदार्थ होता है, अगरबत्ती के जो उसमें जो चंदन की कुछ लकड़ियों का पाउडर होता है, वो सब हम मंत्रों से अभिमंत्रित करते हैं और उससे वो अगरबत्ती बनती है। तो उससे भूत प्रेत पिशाच इस तरह की जो दिक्कत है वो भी आपके घर में भटकती नहीं है, नेगेटिव एनर्जी भटकती नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट आपको वहाँ मिलेंगे। तो जैसे हमारी वेबसाइट लॉन्च होगी तो उसका भी हम एक वीडियो आप लोगों को सूचना के तौर पर अपलोड करेंगे, ताकि आप लोगों को पता चले कि वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है। और जो साधक हमसे सीखना चाहते हैं, अघोर मार्ग की जो बंगाली विद्या है, जो सीखना चाहते हैं, साधनाएं करना चाहते हैं, वो लोग पेड ग्रुप में शामिल हो जाए। मैं हर बार बताता हूँ, फिर भी आप लोग मुझे बार बार जानकारी पूछते हो, पेड ग्रुप की जानकारी दो, कैसे जुड़ना है। मैं आपको बता रहा हूँ, पेड ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको पाँच हज़ार सौ रुपये जमा करने होंगे। उसके बाद हम आपको पेड ग्रुप में ज्वाइन करेंगे। आपको पेड ग्रुप में एक महीने में 25 से 26 स्वयं सिद्ध बंगाली मंत्र दिए जाएंगे, जो कि स्वयं सिद्ध होगा। उसे आपको सिद्ध करने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आपको केवल मंत्र याद करना है, कंठस्थ करना है और प्रयोग में आप ले सकते हो। तो इतने पावरफुल ये जो बंगाली मंत्र है, बंगाली मंत्रों का यही एक अपना मज़ा है कि इन्हें आपको सिद्ध नहीं करना होता है। और महीने में आपको 25 से 26 मंत्र दिए जाते हैं। हम हमारे तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ते, ये साधक को सिखाने में हम हमारे तरफ से कोई कंजूसी नहीं करते। साधक के ऊपर निर्भर करता है कि वो कितने दिन में सीखता है, उसकी मंत्र याद करने की जो क्षमता है वो उसके ऊपर निर्भर करती है। हम तो हमारे तरफ से पूर्ण कोशिश करते हैं कि एक साधक कम से कम समय में जल्द से जल्द सारे मंत्र को सीखे, विद्याओं को ग्रहण करे, एक अच्छा उच्च कोटि का साधक बने और समाज में जाकर समाज का भला करें। समाज को साधकों की ज़रूरत है। आज के युग में अच्छे साधक नहीं हैं, लोगों का भला करने वाले साधक नहीं है, बहुत कम है, गिने चुने हैं। बुरा करने वाले साधक आपको हर गली में मिल जाएंगे, काला जादू करने वाले साधक आपको हर गली में मिल जाएंगे, ऐसे तांत्रिक जो लोगों का बुरा करते आपको हर गली में मिल जाएंगे, लेकिन उनको ठीक करने वाला, सुधारने वाला इंसान बड़े मुश्किल से मिलता है। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ समाज में अच्छे साधक प्राप्त हो समाज को और लोग अपना जन कल्याण का कार्य करें। ये मंत्र सीख के मेरी यही आशा है। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलूँगा।